लगनव में यह हुए बिल्डिंग हासे के बाद आपरीशन जिंजगी लगातार ज़ारी है और तस्वीर हमाप को दिखा रहे हैं किस तरीके से जो तीन लोग अभी भी बताए ज़ारी हैं मलमे में फसे हुए हैं उन्हें निकालने की कवायद ज़ारी है और तेस्ट कर दीगा विरिश वहां पर लगातार बने हुए हैं वहां से पलपल की ज़ानकारी दे रहे हैं कि लेकिन जस तरीके से होसला दिखाया जा रहा है टीम के तरब से एंडियरफ की टीम वहां पर मौझूद है सेना के जवान वहां पर तैनाथ है और यही होसला इसी होसले की वज़ा से लोगों की जो इस्तिती है वो बहतर बने कुई है सुरक्षित लोगों को बाहर निकाल वहां से निकाला जा सका है यह सब घर से ही हैंडी क्राफ्ट का बिजनस करके हर महीने लाखो कमाते हैं आपको भी यह करना है इनसे सीखना है तो फ्रीडम आपको अभी डाउनलोड कीजिए जिसमें ऑपरेशन जिन्दगी को लगातार 13 घंटे 30 मिनट से ज्यादा वक्त से एबी पी गंगा आपको लाइव दिखा रहा है वहां जो कुछ चल रहा है बिल्डिंग के ढहने के बाद कैसे लोगों को बचाने के प्रयास किये जा रहे हैं यह सब कुछ लगातार आप और तीन लोग और फसे हुए बताये जाते हैं तीन लोग इस मलबे में और फसे हो सकते हैं ऐसा अनुमान है बिल्डिंग के बेस्मेंट में पानी का रिसाव हो रहा था यह पुलिस के सूत्रों के हवाले से बड़ी अपडेट पाइप डलवाने के लिए तीन दिनों से वहा अगर पुलिस के पास जानकारी है तो इसका मतलब पुलिस इस तरीके से सोच रही है इस हाथसे के पीछे की वजह के बारे में पाइप डलवाने के लिए तीन दिनों से वहां पर ड्रेलिंग चल रही थी और बेस्मेंट में कमरे का भी निरमान कराया जा रहा था तो बिलड पुलिस के पास ये जानकारी निकल कर lige है पुलिस ने जो समझा प्रक्रण को उसमें ये बडा कारण पुलिस के साब ने आए कि तीन दिन से बेस्मेंट में डिलिंग की जा रही थी वहाँ पर कमरे का भी निर्मान कराए जा रहा था वहाँ पर पानी का रिसाव चल रहा था इसी वज़े से नीव खिसकी और यह हाथसा हुआ यह बिल्डिंग गई ही बिल्डिंग हासे में अब मलबे के भीतर सिर्फ तीन लोग फसे हैं ऐसा वहाँ पर रेस्क्यू ऑपरेशन में लगे लोगों का कहना है ऐसा अथारिटीज का मानना है कि तीन लोग और फसे हो सकते हैं और उनको निकालने के लिए वहाँ पर प्रयास किया जा रहा है 14 लोग की जान बचाने के प्रयास कर रहे हैं और एबीपी गंगा लगातार आपको तस्वीरे दिखा रहा है 13 घंटे 35 मिनट से यह सब घर से ही हैंडी क्राफ्ट का बिजनस करके हर महीने लाखों कमाते हैं आपको भी यह करना है इनसे सीखना है तो फ्रीडम आपको अभी डाउनल